नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं दांतों से जुड़ी हुई कुछ सरल एवं उपयोगी जानकारी के बारे में। दांतों के बहुत प्रकार के विकार होते हैं, किसी के दांतों में कीड़ा लग जाता है, किसी को दर्द होने लग जाता है, तो क्या करना चाहिए समझ में नहीं आता है बहुत सारे लोगों को। तो सबसे पहली बात जो है इस मामले में कि दांतों को सुरक्षित रखें, हर रोज़ सुबह शाम दो बार ब्रश ज़रूर करें और जितना हो सके प्राकृतिक चीज़ों से करें तो और अच्छी बात है। जैसे कि नीम की दातुन अगर आपको हर रोज़ मिलती है तो इससे अच्छी बात कोई और हो नहीं सकती है। हर रोज़ दातुन करें, इससे दांत आपके क्लीन रहेंगे और दांतों में कीड़े भी नहीं पड़ेंगे। आइए जान लेते हैं दांतों के कुछ सरल प्रयोग के बारे में जो कि उपयोगी हों आप सभी के लिए। दांत खट्टे हो जाएं, होंठ फट जाए तो पाँच बादाम खाइए। दांतों की मजबूती के लिए बादाम के छिलके जला करके बुझाकर एवं पीसकर सेंधा नमक मिलाकर मंजन कीजिए, आपको लाभ होगा। मांजू फल यानी कि पंसारियों की दुकानों पर बाजार में आसानी से मिल जाता है। ये बारीक पीस करके इसका नित्य मंजन कीजिए, इससे दांतों में पानी लगना बंद हो जाता है, दांत मजबूत होते हैं तथा रक्त निकलना बंद हो जाता है। आम के ताज़े पत्ते खूब चबाएं और थूकते जाएं। थोड़े दिनों के इस निरंतर प्रयोग से हिलते दांत मजबूत हो जाते हैं तथा मसूड़ों से अगर आपके रक्त गिरता है तो वो आसानी से बंद हो जाता है, पायरिया रोग इससे ठीक हो जाता है। टमाटर खाने से दांत मजबूत होते हैं, इसीलिए टमाटर कभी-कभी बीच में खाते रहना चाहिए। सत्तर ग्राम गाजर का रस प्रतिदिन पीने से मसूढ़े और दांतों में रोग पैदा नहीं होते हैं तथा दांतों की जड़ें मजबूत होती हैं। बासठ ग्राम काले तिल सुबह दातुन के बाद बिना कुछ खाए पिए धीरे धीरे खूब चबा करके खाएं। इसमें गुड़ या चीनी कुछ भी न मिलाएं। ऊपर से एक गिलास ठंडा जल पिएं। चाहें तो रात को भी इसी तरह तिल खाए जा सकते हैं। इस प्रयोग से दांत मजबूत होते हैं और काया कंचन सदृश हो जाती है। सूखे तेजपात यानी कि पत्तों को बारीक पीसकर प्रत्येक तीसरे दिन एक बार मंजन करने से दांत मोती की भांति चमकने लगते हैं। नीम की टहनी पत्तियों सहित छाया में सुखा करके जलाकर राख बना लें। इसे पीसकर मंजन बना लें। स्वाद एवं सुगंध के लिए लौंग, पिपरमिंट एवं नमक मिला लें, इससे पायरिया ठीक हो जाता है। जामुन की छाल के क्वाथ से कुल्ला करने पर दांत मजबूत हो जाते हैं। यदि रात को सोते समय दांत किटकिटाते हों तो एक तोला अजवाइन में थोड़ा सेंधा नमक मिला करके रात को खाना काफ़ी लाभदायक होता है। हरड़ तथा कत्था चूसने से दांत मजबूत हो जाते हैं। सफ़ेद कनेर की डाल से दातुन करने से हिलते हुए दांत पुनः जम जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दांत को स्वस्थ रखने के लिए ये कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ थी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।